मैं हूँ मन्जू मा बेटी के चैनल में आपका स्वागत है आप लोगों ने हमारी दाजलिंग ट्रिप की पार्ट टू वीडियो देख लिया होगा तो आज मैं आपके साथ दाजलिंग पार्ट 3 की वीडियो सेर कर रही हूँ जिसमें मैं मेरी सीमान प्यू पॉइंट और रिवर कवर कर रही हूँ तो वीडियो में इन तक बने रहीएगा कहीं भी स्कीप नहीं किज़ेगा क्योंकि मैंने इसमें काफी अच्छी अच्छी व्यू को कवर किया अच्छी अच्छी करे। देखने के बाद यहां रिषी रोड होते हूए रिषी रोड होते हूए हम लोग मेरी जहिल देखेंगे I know you told your friend you're not okay And tell me what's wrong and why you never said you felt that way Cause you're trying to stay strong and fake a smile until I look away But I've known you too long it hurts to watch your blue eyes fade to gray As you fade away As you fade away Yeah I'm about to fade away Cause every time I wake up I feel like it's Monday Something's going wrong with all the chemicals up in my brain All of a sudden I don't look at anything the same way Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray I'm sorry that I'm so inconvenient okay Just let me be me and I'll stay out of your way I can see the way you look at me I'm such a disgrace I never really asked to be brought into this place You wanna love me? Well then baby I have a taste All the highs and the lows know you'll never be the same I don't really wanna hurt you but I can't control the pain If you're sticking by my side maybe we could be okay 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 maybe you could be the change I need today I promise that I've never felt this way I really hope that you will choose to stay through all the pain I know you told your friend you're not okay And tell me what's wrong and why you never said you felt that way Cause you're trying to stay strong and fake a smile until I look away But I've known you too long it hurts to watch your blue eyes fade to grey As you fade away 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 मैक्सिमम 10 मिनिट बहार रुके थे तो यह देखिए यहां पर कुछ हम लोगों का पीक है जो आपके साथ सेट की हूँ इसके बाद हम लोगों ने एक जगा और स्टेक के आत होए देर के लिए जिसका नाम है सिमाना व्यूपॉइंट शिमाना व्यूपॉइंट अमेरिक लिए 20 km पर पर परता है और दाजन से 24 km पर व्यूपॉइंट परता है इस व्यूपॉइंट से आप नेपाल का बहुत ही अच्छा व्यूपॉप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा व्यू दिखता है यह वाकई में एक दिल्चस्प जगह है यहां दिल को छू लेने वानी वातियों का काफी अच्छा खुबसरत सा भ्यू मतलब देखने को मिलता है इसके साथ ही सीमाना में काफी बड़ा मार्केट मिले है जहां से आप अपने परिजनों के लिए फैमिल के लिए कुछ अच्छ इस भीकोईन के पास आप अच्छे से ना जाराँ देख सकते हो और आप चाहे या कॉपी हो की सकते हैं यहां पर मोच और कुछ-कुछ जैसे की मैगी सर्फी मतला मिलता है तो आप अगर काफी भूख लगी है तो आप इसे पूरा बहुत खा सकते हैं तो हम लोगों ने तोड़ा तोड़ा कुछ खाया था और बनी ने भी खाया था और उसके बाद जो बनी का हाल हुआ गाड़ी में उसे फुरा चक्कर आने लगा क्योंकि वो रैम्स देख रहा था तो सर नीचे किया था तो चक्कर आने लगा इसलिए उसे पुरा वामटिंग तो हम लोगों ने गाड़ी को दोड़ा यहां बीच में साइड करके उसको पुरा क्लें किया उसके बाद ड्रेस अब किया उसके बाद फिर से हम लोग किया है तो यहां यहां से हम एक पॉल्स ने और 20 मिनिट लगेगा झाल झाल आपके लड़ा है किस्तेलि़ फर शट करेशा टार पहुंद सुजारं टोस्य कर ओडिखान्न किस्तेलि़ MON है झाल फार टूसे सिर्टा। बाल गर्म currents स constraints झाल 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 मिरिक लेक यह एक नेचरल जील हो इस जील की कराई लगग तीन फूट से 27 फूट तक है इस जील में आपको वोटिंग कर सकते हैं और आप मचली भी पकर सकते हैं और काफे अचे-चे मचली भी आपको देखने को मिलेगा यहां पर आप सुबह दस बजे से लेकर साम को चार ब बाइब कर सकते हैं और आपको मिरिक किनारे मतलब यह जीती किनारे लंबे-लंबे पेड़ की बहुत भारमार है पेड़ की आप देख सकते हैं काफी लंबे-लंबे पेड़ हैं जो ऐसा लगता है कि वह पूरे आस्मान को छुब रहा है इनकी कुपसूरती मन को पुरा मूं लेती हैं घने पेड़ोर के बीश से उपर पहाड की और जाने के लिए कई रास्ते भी बने में हैं लेक के पास में ही पूल के दूसरी और लगवग दस मिनट चाड़ने के बाद साथ चोटे-चोटे मंदिर का समूब भी आपको दिखाई पड़ता है यह अस्थान देवी स्तां के ना जाता है और चार जाहर ज्या से गिरह होने के कारभशम दर ओर बाद है कि गय hyvinृतं ऑर है जाँ को इसके। गरी में कई चाई बगान भी है है यहां से सबसे भाण्ग ज्जादे मिपर पहुंसते हैं कि आपको मुझे लगता है कि आधा गंटा लगा था हमने को पहुचने में वहां पर काफी अच्छा रिवर है जो आपको देखने को मिलता है आप वहां जाकर अगर आप थक्योंगे तो बस पैर को आप जब उस लिवर में मतलब रखेंगे तो पूरा आपको मन फ्रीस एक्तम बिलकुल हो जाता है आप बहुत ही अच्छा आपको लगेगा यहां पर देखिए बनी और उसके डैड़ा बनी को रिवर में मतलब पैर बनी डाला हुआ है तो थोड़ा मस्ती कर रहा है यहां पर मैं आपको यह रिवर दिखा रही हूँ अच्छली मैं पूरा के नहीं दिखा पा रही हूँ बड़ जो भी है मेरे पास यही है आप लेके देखिए काफी अच्छा भ्यू है यहां का है देतर जो पर रही है तो बड़ा चैंजी का अच्छा रही है अच्छा जब सबस्ते है उखवार में आपको यहां का। कि अचिए खब चुछ इचे ठीज़ बूब टोचाइं के अचिए अचिए चाइग अचिए यूजीट लगाइग जा टेज़ इंची अचिए इस वाइग प्रशश धर बाइग उड़ा से यूट अचाइग एग जाइग इस देगाइ इस जड़ नचे शुछ बाइग और यह देखिए हम लोग यह थोड़े मस्ति करते हुए मावेटा साथ में है और हम दोनों बस्ति कर रहे हैं और यहां पर इसके डैड़ा भी है और यहां पर देखिए मेरी छोटे वाले भाई और भावी है बिल्कुल टाइटेनिक वाले पोज में और बनी यहां पर बोल रहा था कि मैं मतलम की मुझे इस रिखार में ही जम करना है इसे जम करने में बहुत ही अच्छा लग रहा था और अपना पूरा ड्रेस लिला कर लिय देखिती हैं मम लोगो छे बुझे तर के स्टेशन भी पहुचना था सिलीबूरी स्टेशन पहुचना था तो हम लोग जल्दे जल्दे यहां से निकलने का कोसिस कर रहा थे और हम लोगो रास्ते में क्या हुआ कि हम लोग काफी ट्राफिक में पढ़ गया थे तो बहुत ल ताने ही लो पॉँचेगा खना थे ता अ वोटाइट है अगर पसंद आई होगी तो प्लीज लाइक कर दीजिए का, कमेंट कर दीजिए और जैलस जाज़ा अपने प्रेंड एंपामी में सेयर किजिए अगर मेरी चानल पर न्यू है तो प्लीज मेरी चानल को सब्सक्राइब कर दीजिए गा इसी तरह नोते हैं आपको एक नए वीडियो के साथ अब तक लिए बाई बाई और हाँ अपने सपोर्ट मावेटी के चानल पर बनाई रखेंगा बाई बाई